चाहत पांडे ने आखिरकार कितने बजे अविनाश मिश्रा के उपर पानी डाला जेल में ये चीज आप लोग जानना चाहते होंगे और इस लड़ाई के उपर आखिरकार घरवाले चाहत पांडे का साथ दे रहे हैं या अविनाश मिश्रा का साथ दे रहे हैं चलिए आप ल वहां पर इनके बीच में बात हुई, बात की जगा पर बहस हुई, जिसके बीच में अविनाश ने गवार शब्द का यूज किया. और उसके बाद चाहत पाणने चली गई और उसके बाद वो सुभा पांच बजे करीब उठी और उठने के बाद पानी लेके आई बात्रूम स और सीधा सीधा जो है अविनाश जहां पर सो रहा था वहां पर डाल दिया प्रोमो तो आप लोगों देखा इसी दुरान ही वहां पर डोर के पास जो है बगगा सो रहा होता है और बगगा ने ये बात बोली कि भई जब सुबह सुबह से लड़ाई होने लग गई तब करीब जो है पांच बजे होंगे क्योंकि रौशनी थोड़ी सी थी और बस सूरज जो है वो चल रहा था तो पांच बजे के करीब जो है ये टाइम जरूर होगा जब उसने ये कांड जो है वो किया मेरे को लगा कि सपना चल रहा है बट जब दुबारा से मैंने पूरी आखे खोल ये है कि भई वो गवार शब्द जिस तरीके से बोला क्या तरीके से बोला किसी को कुछ लेना देना नहीं है पर गवार शब्द जो है वो बहुत ही जादा मतलब की अच्छा नहीं होता है कोई भी अपने उपर आफेंसिव जो है उस चीज़ को लेके जा सकता है और जाना हो कि क्या चीज़ कब क्या करनी है उसको गवार बोला जाता है तो ये गवार जो है शब्द ये बहुत ही बड़ा है वैसे छोटा शब्द है पर आगर किसी को बोल दिया जाए तो बहुत ही ठेस पहुंचती है तो इसी लिए जो है बहुत ही ज़दा ठेस चाहत को बोल रही है अब पूरे घर में जो है गवार शब्द घूम रहा है जिसकी लगातार अब डेट और उसके साथ गौसिप जो है आज पूरे दिन आप तक पहुंचाती रहूंगे इसी के साथ ने लेती हूं सासत नमस्कार